सो स्वागतम guys, welcome back to the channel. तो मैं आज आपके लिए अगेंस्ट the sky supreme के नेक्स्ट नोबेल चैप्टर को लेकर आ गया हूं। और गाइस अगर आपने इससे पहले के नोबेल के चैप्टर को नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके एक बार उसको भी देख लेना। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी तो हमारे छोटे से चैनल को अपना बड़ा सा प्यार देके छोटा सा सब्सक्राइब करके जरूर जाना। चैप्टर के स्टार्टिंग में हम देखते हैं जैसे ही मास्टर तेंताई को पता चलता है कि मिस बिंग उसके जूनियर ब्रदर की बेटी है, उसकी डॉटर है, वो बहुत ज्यादा शौक हो गया था। अब हम देखते हैं वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है चीफ मिस बिंग आपके जूनियर ब्रदर की डॉटर है और ये बात हंड्रेड बाय हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। अब हम देखते हैं सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगता है जूनियर ब्रदर सेन तियानसी ने मुझे कभी भी नहीं बताया कि उसकी एक डॉटर भी है और मेरा ब्रदर यहाँ पे हुआंगफू सेट के लिए बहुत ज्यादा लोयल था, उसने यहाँ पे अपना हंड्रेड परसेंट दिया था और मुझे ये बात सब कुछ पता है कि यहाँ पे मेरे ब्रदर के ऊपर जो भी यहाँ पे ब्लेम लगाए गए थे वो सब कुछ झूठे थे। यहाँ पे गोंगसुंग यूचान ने ये सब कुछ किया था। अब मास्टर तेंताई की बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है मिस बिंग भी गोंगसुंग यूचान को मारना चाहती है क्योंकि वो अपने फादर का बदला लेना चाहती है, अपने फादर को यहाँ पे लोयल साबित करना चाहती है वांगफू सेट के लिए क्योंकि उनके ऊपर यहाँ पे झूठे आरोप लगाए गए थे। अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं मैं भी यहाँ पे गोंगसुंग यूचान को मारना चाहता हूँ क्योंकि उसने यहाँ पे मेरे जूनियर ब्रदर के ऊपर, पर मैं चाहकर भी उसे मार नहीं सकता, कुछ नहीं कर सकता क्योंकि उसके बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा पावरफुल लोग हैं सेट के जो कि उसे हर सिचुएशन में कवर करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। हम देखते हैं यहाँ पे मास्टर तेंताई सब कुछ बातें कहते हुए बहुत ज्यादा सैड हो गए थे और वो कहने लगते हैं सब गलती मेरी है। यहाँ पे टैन्यू की तरफ देखते हुए मास्टर तेंताई कहने लगते हैं पर ये सब कुछ के बारे में तुम्हें कैसे पता चला। अब मास्टर तेंताई की बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है मेरे मास्टर और मिस बिंग के जो मास्टर है उनके बीच में कोई रिलेशन है और यहाँ पे मिस बिंग के मास्टर से ही मेरे मास्टर को ये सब कुछ बातें पता चली और मेरे मास्टर ने मुझे ये सब कुछ बोला था और मुझे ये सब बातें अपने मास्टर से पता चला क्योंकि मेरे मास्टर और मिस बिंग के मास्टर एक दूसरे को अच्छी तरीके से जानते हैं, पूरी तरीके से सिक्योर करना चाहते हैं। और मेरे मास्टर ने मुझे बताया था कि वो जैसे भी करके यहाँ पे मिस बिंग को वामपू सेट में प्रोटेक्ट करेंगे और इसलिए मैं आपसे एक सीक्रेट रिलीम चाहता हूँ क्योंकि यहाँ पे गोंगसुंग यूचान कोई भी कसर नहीं छोड़ेगा मिस बिंग को परेशान करने के लिए, उसे टॉर्चर करने के लिए। अब टैन्यू की ये सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं इसके बारे में हम बाद में बातें करेंगे, पर मैं यहाँ पे तुम्हें एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या मुझे तुम यहाँ पे ट्रूथली आंसर दोगे? मास्टर तेंताई के मुंह से ये सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है जरूर आप मुझे पूछिए, यहाँ पे मैं सब कुछ ट्रूथफुली आंसर दूंगा। अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं मैं तुमसे किस तरीके का ट्रीट करता हूँ। टैन्यू कहने लगता है सेट लीडर आप यहाँ पे मुझसे बहुत ही अच्छी तरीके से बातें करते हो एंड ट्रीट भी करते हो। टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं हुआमपू सेट एक सैंड की तरह है जहाँ पे बाहर के फोर्सेस भी आके मिक्स हो जाते हैं और हमें पता नहीं चलता कौन स्पाई है, कौन दोस्त है और कौन यहाँ पे दुश्मन है। क्या तुम दूसरों की तरह तो नहीं हो ना? मास्टर तेंताई के मुंह से ये सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू उसी वक्त बो डाउन करते हुए कहने लगता है सीट लीडर यहाँ पे आप ज्यादा सोच रहे हो ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं किसी दूसरे फोर्सेस का स्पाई नहीं हूँ, आप मुझ में बिलीव करो। टैन्यू के मुंह से ये सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई हंसते हुए कहने लगते हैं मुझे पता है मैं तुम पे भरोसा करता हूँ टैन्यू और मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा यकीन है कि तुम दूसरों की तरह स्पाई नहीं होगे। गाइस।
अगर आपको स्पाई का मतलब नहीं है तो स्पाई का मतलब होता है जासूस, किसी दूसरे फोर्सेस का जासूस। अब मास्टर तेंताई तैन्यू की तरफ देखने लगता है और वो कहने लगता है जैसे कि तुमने यहाँ पे बताया सौ सालों में मिस बिंग के अंडर में जितने भी ज्यादा डिसाइपल होंगे वो सारे बहुत ही ज्यादा पावरफुल होंगे, हमारे पूरे हुआम्पू स्टेट पे सबसे ज्यादा पावरफुल, और उनकी पावर यहाँ पे नाइन टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी अभी के मुकाबले। तो तुम मुझे बता सकते हो ये सब कुछ क्या से होगा, तुम्हारे पास क्या गारंटी है? मास्टर टेंताई की मुझे सब कुछ बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है सेट लीडर मेरे मास्टर ने मुझे बताया था कि उनका रिलेशन हुआम्पू सेट के साथ में बहुत ही अच्छा है और इसलिए उन्होंने मुझे यहाँ पे एक्सरसाइज की बुक्स दिए हैं और एक्सरसाइज और टेक्निक्स दिए हैं जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल टेक्निक्स हैं। अगर हम यहाँ पे हुआम्पू सेट के टेक्निक्स एंड कल्टिवेटिंग मेथड्स की बात करें तो उनसे भी ज्यादा पावरफुल मेरे मास्टर के दिए हुए टेक्निक्स एंड कल्टिवेशन मेथड्स हैं, जिसकी वजह से हमारे डिसाइपल बहुत ही ज्यादा पावरफुल होंगे। अब टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और वो कहने लगता है क्या तुम यहाँ पे सच बोल रहे हो? वैसे भी कल्टीवेशन मेथड एक सेट के लिए एक फाउंडेशन जैसा होता है, जितना अच्छा कल्टीवेशन मेथड होगा हमारा सेट के डिसाइपल उतने ज्यादा पावरफुल होंगे। अब हम देखते हैं सब कुछ बातें सोच के वहाँ पे मास्टर तेंताई तो खुश हो रहे थे। दूसरी तरफ टैन्यू मास्टर तेंताई को पूछने वाला था कि क्या वो उन मास्टर्स को जानते जो यहाँ पे एटी थाउजेंड ईयर अगो अभी सब विरियल गॉड में गए थे। अब हम देखते हैं यहाँ पे टैन्यू उन्हें कुछ भी नहीं बोलता, वो वहाँ पे सोचने लगता है मास्टर तेंताई को इस सब के बारे में पूछना ठीक नहीं होगा क्योंकि कुछ टाइम पहले वो मेरे ऊपर शक कर रहे थे कि कहीं मैं किसी दूसरे फोर्सेस का स्पाई तो नहीं हूँ, जासूस तो नहीं हूँ। और वैसे भी अभी मैंने यहाँ पे ये सब कुछ बातें मास्टर तेंताई को पूछा तो ये ठीक नहीं होगा क्योंकि उन्हें भी पता है ब्यूरियल गॉड एविच से इटर्नल इमोर्टल सेट, हुआमफू सेट एंड दूसरे सेट के लोगों ने डिवाइन स्वॉर्ड लिए थे मेरे। तो अगर मैंने इन सब के बारे में यहाँ पे पूछ लिया तो मास्टर तेंताई को लगेगा कि हुआमफू सेट में मैं यहाँ पे डिवाइन स्वॉर्ड को लेने के लिए आया हूँ। इन सब चीजों के बारे में सोच के वहाँ पे टैन्यू डिसाइड करता है कि इस बारे में मैं बाद में बातें करूंगा क्योंकि अभी टैन्यू इतना ज्यादा पावरफुल नहीं है कि वो यहाँ पे फाइट बैक भी कर सके, कुछ कर सके, इसलिए वो सोचने लगता है। हालांकि मुझे यहाँ पे मेरे कुछ डिवाइन स्वॉर्ड तो मिल गए पर बाकी अभी भी है और मैं अभी इतना ज्यादा पावरफुल नहीं हूँ कि मैं अपने होमिंग स्वॉर्ड को वापस ले सकूं। दूसरी तरफ मास्टर तेंताई टैन्यू की तरफ देखते हुए कहने लगते हैं तो तुम मुझे बता सकते हो तुम यहाँ पे मिस बिंग की कैसी हेल्प करना चाहते हो और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ उसके लिए। अब मास्टर तेंताई की बातें सुन के वहाँ पे टैन्यू कहने लगता है सेट मास्टर लास्ट टाइम हम जब इटर्नल लैंड में गए वहाँ पे हमने दूसरे सेट के बहुत सारे डिसाइपल को मार दिया और वहां से हमें थाउजेंड स्पिरिचुअल ट्रेजर्स मिले थे और यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे मेथड ऑफ कल्टीवेशन है जिसको कि मेरे मास्टर ने मुझे दिया था और यहाँ पे मिस बिंग के पास में स्पिरिचुअल स्टोन की कमी है। और सेट लीडर मैं यहाँ पे एक दूसरा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, क्या यहाँ पे मिस बिंग अपने डिसाइपल को इनर सेट में ले जा सकती है? क्या न्यू डिसाइपल को हम ज्वाइन करवा सकते हैं? ज्यादा नहीं बस दस हजार। और यहाँ पे मैं लास्ट वन एक चीज की रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ सेट लीडर को, क्या आप यहाँ पे कुछ स्पिरिचुअल वेपन्स दे सकते हो जिसकी वजह से हमारे डिसाइपल यहाँ पे प्रैक्टिस कर सके और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन सके। और अगर आपने यहाँ पे एक एल्डर को अरेंज कर दिया जो हमारे डिसाइपल को ट्रेनिंग दे सकते तो ये बहुत ही अच्छा।
अच्छा होगा सेट लीडर। अब हम देखते हैं टैन्यू की बातें सुन के वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं, क्या यहाँ पे और कुछ चाहिए तुम्हें? अब टैन्यू कहने लगता है, अगर आपने इतना अरेंज कर दिया तो यही बहुत ज्यादा हो जाएगा। अब हम देखते हैं वहाँ पे मास्टर तेंताई कहने लगते हैं, हमारे यहाँ पे थर्टी थ्री सीक्रेट रिलीम्स हैं, उनमें से नाइन्थ रिलीम्स के एरिया one lakh eighty thousand mile से भी ज्यादा है और वहाँ पे ट्वेंटी स्पिरिचुअल माइन है जिसको कि मैंने खुद पे यहाँ पे माइन किया था और उनमें से टू माइंस टॉप ग्रेड के और फाइव माइन हाई ग्रेड के हैं और फाइव माइंस मिडल ग्रेड के और ये सारे माइंस अब यहाँ पे मैं मिस बिंग को देने वाला हूँ। और इस सीक्रेट रिलीम में ट्वेंटी तो स्पिरिचुअल माइन हो गए और इसके अलावा यहाँ पे ब्यूटीफुल सीनरी भी है, मतलब ब्यूटीफुल लुक है इस रिलम का। और वहीं पे बहुत ज्यादा मॉन्स्टर्स है जिसको कि वहाँ पे मार के मिस बिंग के डिसाइपल ट्रेनिंग कर सकते हैं और इस सीक्रेट रिलम पे मिस बिंग अपना खुद का एक बिजनेस सेटअप कर सकती है। और इन एडिशन में तुम्हें ऑर्डर देता हूँ कि तुम यहाँ पे इनर सेट के अंदर जाके दस हजार डिसाइपल को रिक्रूट कर सकते हो और तुम चिंता मत करना, सब कुछ मैं हैंडल कर लूंगा। नाइन डिवीजन के कोई भी चीफ यहाँ पे इंटरफियर नहीं करेंगे। और फाइनली तुम चिंता मत करना, यहाँ पे स्पिरिचुअल वेपन हो गए, स्क्रोल्स हो गए, तुम उनकी चिंता मत करना, तीन दिन के अंदर ये सब कुछ मैं तुम्हारे वहाँ पे पहुंचा दूंगा। और दूसरी बात, इनर सेट और आउटर सेट में जो मिस बिंग के सर्वेंट हैं, एल्डर सेन एंड दूसरे, उनको यहाँ पे मिस बिंग के साथ में ही रखना और उनको भी यहाँ पे ज्वाइन करवा देना, क्योंकि अगर वो लोग ऐसे ही रहे बाहर तो यहाँ पे गोंगसुंग यूचैन उनको मार सकता है, उनके ऊपर अटैक कर सकता है। और यहाँ पे मिस बिंग अपने लिए कुछ हेल्पर भी चूज कर सकती है। और दूसरी बात, जब इन फ्यूचर में miss Bing soul refining realm से ब्रेक थ्रू कर लेंगी उसके बाद में मैं उसे होली गेट में प्रमोट कर दूंगा। तो गाइस इसके साथ ही वीडियो यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, take care, bye bye, see you again.